2020 के दिल्ली दंगों के केस में JNU के पूर्व छात्र Umar Khalid की जमानत को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। उमर खालिद ने सोमवार यानी कि 23 मई को दिल्ली उच्च न्यायालय में दलील दी कि संशोधित नागरिकता कानून यानी CAA के खिलाफ प्रदर्शन सिर्फ एक अन्यायपूर्ण कानून के खिलाफ था और इससे किसी भी तरह से देश की संप्रभुता को कोई नुकसान नहीं होना था। उमर खालिद की ओर से पेश हुए वकील त्रिदीप ने यह भी कहा कि कोर्ट को हर चीज की आतंकवादी गतिविधि के रूप में व्याख्या करने के जाल में नहीं पड़ना चाहिए। सोमवार को हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान उमर खालिद के वकील Tridip Paes ने तर्क दिया कि निचली अदालत ने अपने आदेश में खालिद को जमानत देने से इनकार कर दिया था। उनके मुताबिक देखा जाए तो अदालत ने बिना किसी आधार के चक्काजाम और विरोध प्रदर्शन करने के आरोप को आतंकवादी कृत्य में बदल दिया। पेस ने आगे तर्क दिया कि उनके मुवक्किल का विरोध एक अन्यायपूर्ण कानून के खिलाफ था। इस दौरान कोई भी ऐसी हिंसक घटना या अपराध नहीं किया गया था जिससे उनके ऊपर यूएपीए की धारा 15 के तहत मामला दर्ज किया जाए। यूएपीए की धारा 15 सीधे-सीधे एक आतंकवादी कृत्य को परिभाषित करती है, जिसके तहत उमर खालिद पर केस करने का कोई आधार नहीं है। उमर खालिद के वकील की ओर से आगे कहा गया, खालिद के खिलाफ जिन कृत्यों का हवाला देते हुए ये केस दर्ज किया गया वे आतंकी गतिविधियां बिल्कुल नहीं थीं। वे या तो विरोध प्रदर्शन थे या मीटिंग्स थीं। खालिद ने किसी हिंसक विरोध प्रदर्शन में भी भाग नहीं लिया और ना ही ऐसा कोई सबूत है जिससे ये पता लगे कि हिंसक विरोध में उनकी कोई भूमिका थी। सुनवाई के दौरान जज सिद्धार्थ मृदुल ने कहा कि मिसाल के तौर पर आतंकवाद एक ऐसा कृत्य है जो समाज की गति को भंग करने, समाज के एक वर्ग में डर की भावना पैदा करने की दृष्टि से किया जाता है। उन्होंने पूछा कि क्या विरोध के दौरान और उसके बाद भय और असुरक्षा की भावना पैदा हुई थी या नहीं। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक इस पर Tridip Paes ने जवाब दिया कि चार्जशीट में ऐसा कुछ भी नजर नहीं आता। उन्होंने आगे कहा, अगर ऐसा ही है तो हर आपराधिक कृत्य आतंकवादी गतिविधि बन जाएगा। उनके मुताबिक कोर्ट को हर चीज को आतंक के रूप में व्याख्या करने के जाल में नहीं फंसना चाहिए। इस पर कोर्ट ने कहा, हम आपसे सहमत हैं कि एक हत्या का भी मनोवैज्ञानिक परिणाम हो सकता है, यानी इससे भी लोगों में डर पैदा हो सकता है। खालिद के वकील ने आगे कहा कि चार्जशीट में उमर खालिद पर जिस तरह के अपराध के आरोप लगाए गए हैं और जिस तरह के बयान सबूतों के तौर पर पेश किए गए हैं, दोनों में कोई संबंध नहीं है। Tridip Paes ने आगे कहा कि ऐसे में यूएपीए के तहत जमानत के कड़े नियम उमर खालिद पर लागू नहीं होने चाहिए, क्योंकि अभियोजन के पास इन आरोपों का समर्थन करने के लिए कोई भी सबूत मौजूद नहीं है। दिल्ली हाईकोर्ट अब इस मामले की सुनवाई मंगलवार यानी 24 मई को करेगा।
खालिद और कई अन्य लोगों पर फरवरी 2020 के दिल्ली दंगों के साजिशकर्ता होने के आरोप में आतंकवाद विरोधी कानून यानी यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया गया है। Umar Khalid पर आरोप है कि वो CAA protest के दौरान दंगे कराकर देश में अशांति फैलाना चाहते थे, जबकि इन आरोपों पर खालिद का कहना है कि वो सिर्फ प्रोटेस्ट कर रहे थे, ना कि कोई साजिश। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।